सो गाइस, बात करते हैं यहाँ पे वीवो डिवाइसेस के बारे में और आज हम बात करेंगे how to recover delete audio के बारे में। अगर आप लोग के फ़ोन से ऑडियो वगैरह डिलीट हो चुका है एंड आप लोग उसे रिकवर करना चाहते हैं तो कैसे आप लोग उसको रिकवर करेंगे, इस वीडियो में हम आप लोगों को बताएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग को एक छोटी सी एप्लीकेशन को इंस्टॉल करना पड़ेगा। किस तरीके से इंस्टॉल करेंगे हम आप लोग को वीडियो की एंड में बताएंगे। पहले बात करते हैं कि आप लोग ऑडियो को कैसे रिकवर करेंगे। इसके लिए हमें उस एप्लीकेशन को ओपन कर लेना है। इस टाइप का आप लोग को इंटरफेस देखने को मिलेगा। अग्री पे हम क्लिक करेंगे, कट के ऑप्शन पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे हमें देखने को मिलेगा ऑडियोस में recover lost audios from Android devices. हमें इस पर क्लिक करना पड़ेगा। तो यहाँ पे स्कैन करेगा एंड जो भी ऑडियो अभी तक हमारे फ़ोन में डिलीट हुई होगी तुरंत में वो रिकवर कर लेगा। एंड अभी तो फ़िलहाल हमारे फ़ोन में कोई भी ऑडियो वगैरह डिलीट नहीं हुई है क्योंकि एकदम फ़ोन लेटेस्ट हम यूज़ करें। तो यहाँ पे देखिए there is no audio available. Okay okay okay. तो आप लोग के फ़ोन में अगर अवेलेबल होगी तो यहाँ पे सेलेक्ट कर लीजिएगा उन्हें और यहीं पे हमें ऑप्शन आएगा रिकवर का। रिकवर पे क्लिक करके आप लोग की जो ऑडियोस रहेगी, जो भी ऑडियो डिलीट हुई होगी तुरंत में वो रिकवर हो जाएगी। यहाँ पे आप लोग को कोई भी इंटरनेट की ज़रूरत नहीं पड़ती। ये होगा किस तरीके से आप लोग ऑडियो को रिकवर करेंगे। अब बात करते हैं कि कैसे आप लोग इस एप्लीकेशन को इंस्टॉल करेंगे। इसके लिए आप लोग को प्ले स्टोर ओपन करना है, डी आर फ़ोन आप लोग को सर्च करना है। इस टाइप का आप लोग को एप्लीकेशन देखने को मिलेगा। आप लोग को सिंपली इसको डाउनलोड कर लेना है या फिर हम इसका लिंक आप लोग को डिस्क्रिप्शन पे प्रोवाइड कर देंगे। टॉपिक कवर होता है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.